राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, गणेश चतुर्थी पर भगवान श्री गणेश की पूजा का विधान है। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों के कष्टों को हरते हैं और उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चौदस तक भगवान श्री गणेश की पूजा करने का विधान है, क्योंकि भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है। भगवान श्री गणेश रिद्धि सिद्धि के दाता और शुभ लाभ के प्रदाता हैं। श्री गणेश सभी रोग, शोक तथा दरिद्रता को दूर करते हैं। आज की इस वीडियो में हम भगवान श्री गणेश को प्रसन्न करने का बहुत ही सरल और प्रभावकारी उपाय बताएंगे। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों के सभी कष्टों को हर लेते हैं। इस उपाय को आप गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चौदस तक किसी भी दिन कर सकते हैं। आप चाहें तो इस उपाय को आप हर रोज कर सकते हैं। इस उपाय को आप गणेश चौथ से लेकर अनंत चतुर्दशी तक सुबह या रात में किसी भी समय कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अगर लाल रंग के वस्त्र पहनेंगे तो अति उत्तम रहेगा। इसके बाद थोड़े से पवित्र चावल लें। पवित्र चावल उन्हें कहा जाता है जो साबुत होते हैं। भगवान श्री गणेश की पूजा में टूटे फूटे चावल इस्तेमाल नहीं किए जाते, इसलिए साबुत चावल लें, उन्हें बीन कर साफ कर लें और चावलों को धो लें। फिर अपने मंदिर के आगे आसन बिछाकर बैठ जाएं और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं और एक धूपबत्ती जलाएं। फिर भगवान श्री गणेश को सिंदूर का तिलक लगाएं। भगवान श्री गणेश को सिंदूर की लाली बहुत पसंद है। भगवान श्री गणेश की प्रसन्नता के लिए उन्हें लाल रंग का सिंदूर लगाएं। सिंदूर भगवान को लगाने के बाद अपने माथे पर भी उसी सिंदूर से तिलक करें। इससे गणेश जी की कृपा प्राप्त होती है और आर्थिक क्षेत्र में आने वाली परेशानियों और विघ्नों से गणेश जी रक्षा करते हैं। अब भगवान श्री गणेश को मोदक या लड्डू का भोग लगाएं। अगर मोदक और लड्डू ना हो तो आप गुड़ का भी भोग लगा सकते हैं। अगर यह भी ना हो तो आप थोड़ी सी शक्कर या मिश्री का भोग लगा सकते हैं। फिर थोड़ी सी हल्दी चावलों में मिला लें। चावलों को पीले रंग का कर लें। फिर अपने सीधे हाथ में यानी राइट हैंड में थोड़े से चावल लें और भगवान श्री गणेश को चावल चढ़ाएं। चावल चढ़ाते में इस मंत्र का जाप करें। इदम अक्षतम ओम गण गणपतये नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री गणेश को आपको चावल चढ़ाने हैं। फिर आप अपने हाथ में चावल लें और इसी मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री गणेश को चावल चढ़ाएं।
आपको भगवान श्री गणेश को तीन बार चावल चढ़ाने हैं। चावल चढ़ाने के बाद इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि आपका मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर हो। अगर आपका मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर नहीं है तो पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें। इसके बाद भगवान श्री गणेश के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम गण श्री महागणेशाय नमः। इसके बाद भगवान श्री गणेश की आरती करें और अब भगवान श्री गणेश से हाथ जोड़कर अपनी मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें और भगवान श्री गणेश से सभी परेशानियों का अंत करने की प्रार्थना करें। फिर आपने जो भगवान श्री गणेश को सिंदूर से तिलक किया है, उसी सिंदूर से अपने परिवार के सभी सदस्यों को भी तिलक करें। इससे सभी को भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त होगी। और आपने जो भगवान श्री गणेश को भोग लगाया है, उसे उठा लें और अपने परिवार के सभी सदस्यों के साथ उस प्रसाद को ग्रहण करें। इससे भगवान जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस उपाय को आप गणेश चौथ से लेकर अनंत चतुर्दशी तक हर रोज करें। हर रोज नहीं कर सकते तो इस उपाय को एक बार जरूर करें। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है और विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश अपने भक्तों के सभी विघ्नों को हर लेते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हमारी वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वह भी गणेश चौथ पर इससे लाभ प्राप्त कर सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए और इसके लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.